Areca palm के प्लांट के लिए आप इस तरीके से अगर अपनी ग्रोथ नहीं पा पा रहे हैं तो उसके पीछे कुछ ऐसे ख़ास कारण हैं जो आप गलतियाँ करते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो और आपको बताते हैं कि वो कौन सी गलतियाँ आप कर रहे हैं और साथ ही साथ कुछ ऐसी खास Growing tips आपको मैं शेयर करूँगी जो मैंने भी अपनी gardening में सीखा है। तो नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है nitya kesarwani एंड स्वागत करती हूँ आपको अपने चैनल पे। तो वीडियो आज की हमारी है areca palm के ऊपर। Areca palm एक ऐसा पौधा है जो कि हमारी gardening में बहुत ही खूबसूरती से जो है सारे ब्यूटी को एनहांस करता है, बढ़ाता है। तो इस पौधे को ज़्यादातर लोग जो है इसकी खूबसूरती को देखकर ही नर्सरी से ख़रीद के लाते हैं। तो अगर आप भी areca palm के पौधे को लाते हैं और कुछ ही दिनों के बाद आपका पौधा जो है वो ख़राब हो जाता है, वो ज़िंदा नहीं रह पाता है, तो उसके पीछे कारण है बहुत ज़्यादा अपने पौधे में पानी देना। Areca palm के पौधे को बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता नहीं होती है। ये एक इंडोर प्लांट भी है। साथ ही साथ अगर आप इसको आउटडोर रख रहे हैं तो कुछ टिप्स के साथ आपको इसे रखना होगा। आपका areca palm बहुत ही अच्छी तरीके से ऐसे ही चलने वाला है। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि areca palm के पौधे को आप जो है डायरेक्ट सनलाइट में कभी भी मत रखिएगा। अगर तेज़ धूप इस पे पड़ेगी तो इसकी पत्तियाँ जो होती हैं वो जल जाती हैं और पौधा हमारा ख़राब हो जाता है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। साथ ही साथ जब भी आप इसकी potting जब बनाएं, इसकी जो भी मिट्टी आप तैयार करें, उसको आपको ध्यान रखना है कि उसमें जब भी आप पानी दें तो वो तुरंत जो है अपनी मिट्टी मतलब निकल जाए गमले से। ड्रेनेज होल अच्छा होना चाहिए पॉट में और साथ ही साथ आपकी मिट्टी जो है वो वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। आप उसमें आपकी जो garden की मिट्टी है साथ में उसमें थोड़ी सी मोरंग या जो भी है आपके पास रेत, वो आप ले सकते हैं। और कंपोस्ट, आपको कंपोस्ट भी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं देना है। इस प्लांट को बहुत ज़्यादा कंपोस्ट की ज़रूरत नहीं होती है। साल में अगर दो से तीन बार भी अगर आप फर्टिलाइज़र डाल रहे हैं तो भी आपका ये पौधा बिल्कुल परफेक्ट चलता है। तो ये हमारी तीन चार टिप्स हो गई। साथ ही साथ आप इसको इनडायरेक्ट जगह पे रखिए जहाँ पे इसको सिर्फ धूप हल्की मिलती हो या रोशनी आती हो। देखिए, जिस जगह पे मेरा ये पौधा रखा है वो थोड़ा सा शेडी एरिया है और यहाँ पे सिर्फ सुबह की धूप आती है, तो हमारा पौधा बहुत अच्छी तरीके से चल रहा है। अब जो हम टिप आपको शेयर कर रहे हैं वो है कि आप अपने पौधे में इस तरीके से जो भी पत्तियाँ ख़राब हो रही होती हैं या जो भी ब्राउन लीव्स हैं उनको आप सीज़र की हेल्प से या अगर वो पॉसिबल है हाथ से कट करने में तो आप उनको हटाते रहिए। ऐसा करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि अगर आपकी जो और पत्तियां हैं वो ख़राब ना हो जाएं, इसलिए हमें इन पत्तियों को हटाना पड़ता है और फंगल इन्फेक्शन ना हो इसका भी हमें ध्यान रखना पड़ता है। तो इन चीज़ों का आप अगर अपने ध्यान रखते हैं तो आपका areca palm भी घना हो सकता है। अब हम बात करते हैं इसकी वाटरिंग के बारे में।
इसके ऊपर आपको पानी बहुत ज़्यादा नहीं देना है, इसकी ना तो मिट्टी में और ना ही आपको प्लांट के ऊपर यानी इसकी पत्तियों पे भी बहुत ज़्यादा आपको मिस्टिंग नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। ऐसा करने से इसकी पत्तियाँ भी जो है वो ख़राब होती हैं, उन पे स्पॉट से आ जाते हैं पानी के और साथ ही साथ आपकी मिट्टी में जो है फंगस लगने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो आपका प्लांट भी हेल्दी रहेगा। अब आप देख सकते हैं कि मेरे पौधे की जो मिट्टी है वो पूरी तरीके से कम्प्लीटली ड्राई हो गई है और अब हम इसमें जब पानी देने जा रहे हैं तो बहुत ही अच्छी तरीके से पानी देंगे। मतलब उसके बाद मैं इसमें हफ्ते भर तक लगभग मैं इसको चेक ही नहीं करने वाली कि इसमें पानी की आवश्यकता है भी या नहीं। तो अच्छे से आप पानी दीजिए, जब तक कि आपके पॉट से पानी निकलने लग जाए तब तक आप उसमें पानी दीजिए। देखिए आप, मैंने अच्छे से दे दिया है और फिर धीरे-धीरे हमारे ड्रेनेज होल से जो है पानी आना शुरू हो जाएगा। तो इस हिसाब से आपको पानी देना है और उसके बाद आपको इसे इग्नोर कर देना है। इग्नोर करने के की वजह ही यही है कि areca palm तभी हमारा अच्छी तरीके से ग्रो करता है। अगर आप भी ये गलतियाँ कर रहे हैं तो अपनी इन मिस्टेक्स को सुधार के अपने areca palm को ऐसे ही खूब हरा भरा और खूबसूरत बनाने की तैयारी अभी से शुरू कर दें। सो, दोस्तों आई होप कि आप सभी को areca palm प्लांट के बारे में जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए थी वो आपको पसंद आई हो। अगर कोई भी आपका क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर पूछ सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे आपके क्वेश्चंस का आंसर देने की। एंड अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं इस वीडियो के माध्यम से तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो करना मत भूलिएगा। gardening से रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस एंड टिप्स मैं आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। Thank you everyone for watching this.